नमस्कार विवस मैं हूँ अमीश देवगन और हम लगातार करनाटक से आपको ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट बता रहे हैं और मेरे साथ इस समय इस्क्लूसिबली बातचीत करने के लिए मौजूद है भारतिय जंता पार्टी के राश्ट्रिय ध्यक्ष श्री जगत पार्टी अपनी पूरी ताकत हर चुनाब में लगा रही है कनाटक के चुनाब में भी लगा रही है क्या आपको लगता है बीते चालिस साल में कोई भी सरकार अपने दम पर रिपीट नहीं हुई है क्या इस बार हो पाएगी और क्यो हो पाएगी लेकिन निश्चित रूप में हमने वैसे तो चार वार लगतार हम आगे, 2014 का चुनाओ जीता, 2017 का चुनाओ जीता, 2019 का चुनाओ जीता, 2022 का चुनाओ जीता, हमने नागालेंग में सर्कार बनाई, दूसरी वार हमने त्रिफरा में । दूसरी वार सर्कार बनाई, तो हम एक नए संस्कृति के साथ आगे बढ़ रहे हैं। और करनातक में भी जो आप कह रहे हो कि możemy 40 साल का record है, हो 40 साल का record वोटेगा और भारतीय जनता पार्टी को मौदी जी का जिस तरीके से लोगों के प्रती जो रूजान है जो आतुरता है जो ऊत्साह देख रहे हैं वोट में कंवर्ट होगा बारतीय जनता पार्टी अपर्टी है यह ए संटरल लीडर्शिप पे जदा भरूसा कर रही है ग्रे मंत्री अमेश शाह, प्रधान मंत्री नरेंद मोदी, जेपी नड़ा, इन पे जादा भरुसा कर रही है, के लोकल लिडर्शिप पर उता ट्रस्ट नहीं है? लेकिन हमारे चुनाव प्रचार में प्रधान मंतरी जी आये, अमिर्शाजी आये, राजनाजी जी आये, मैं आये, हम सब लोग आये. ये हमारी जिम्मारी और हर चुनाओं में हम आते हैं, हर चुनाओं में हम इसी तरीके से चुनाओं में उतरते हैं, लेकिन क्या यदरप्पा जी को चुनाओं में प्रचार में उसी ताकत के साथ नहीं लगें, क्या बोमई जी की सभाई नहीं हुएं, सब की सभाई पचास-प कॉंग्रेस महल बना रही है कि यदरप्पा नराज है लिंगायत नराज है भारतिय जनता पार्टी से ऐसा है कॉंग्रेस पार्टी ऑल्वेस ठिंक्स नेगटिव ये इनों ने ये सुधरेंगे नहीं शमा करिए गार अच्छा शम नहीं है बुलने को लेकिन इनके कारे करने की शैली का ये पार्ट हो गया है डिवीजन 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 एंडिवीजन ये तो घरों में लड़ाई लगाने के कुवाम करते हैं बाकी तो आप छोड़िये समाज को तो बाटते ही बाटते हैं इनकी सोच इनकी तिंकिंग इस तरीके का उधारण कोई कोई एक्जामपल इस तरीके का दिखा सकती है तो उन्होंने खुद कहा कि अब मेरी मैं इससे चीफ चोड़ना चाता हूँ और मैं देखना चाता हूँ कि भारतिय जनता पार्टी पूर्ण वहुमत में अपने सर पर आए और वह एवरी नुक और वह गए उन्होंने सब को साथ जोड़ा है लेकिन यह डिवीजन की बात करना लोगों में ध्रम पैदा करना यह कॉंग्रिस का रि लाए निक Water पुंटा लेकर बारतिय पार्टि आश्वस्त नहीं है बसवनाज Бॉमई को लेकर आश्वस्त नहीं तो करेंगे योगी जी नेतर तो नेतर तो करेंगे, उसी तरीके से मैं कहता हूँ कि बो में जी नेतर तो करेंगे, उनके नेतर तो हम चुना उला रहुए है, लेकिन आप बोलिएगा है, नो कि मुझ्यमंतरी होंगे, इसका ये, इस सम्टिंगि भी डन बाय पार्लिमेंटरी बोल और ये जब हम उनकी तस्वीर लगाते हैं, जब हम उनको आगे लेकर के चलते हैं, तो उसका मतलब यही होता है. यह एक सवाल कि अब तो करणाटक के चुनाव में बजरंग बली की भी एंट्री हो गई है, क्या कहना चाहते हैं आप इस विशे के ओपर? अमिश जी बजरंग बली की एंट्री कॉंग्रिस पारटी ने कराई, हमने नहीं कराई, और वो तुश्टी करण की राजवीती से घ्रशित होकर के ओँग्राई, वो अनोंने कराई हैं, तो निश्चित रूप से, जब आप समाज में किसी को प्लीज करने के लिए, तुश्ट तरफ भी लोग खड़ा होना चाहते हैं तो बजरंग बली के अर्टी तो आपने कराई है और उसका वो आपको देखना भी पड़ रहा है तेकि लेकिन क्या बीजेपी पूरी बजरंग बली के साहरे है क्योंकि प्रधानमंत्री अपनी रैली में कहते हैं अगर वोट डालना त जाए बजरंग बली कहके वोट डालना ऐसा है बीजेपी अपने नेताओं के साहरे है बीजेपी प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतर तुम्हे आगे बढ़ रही है बीजेपी अपने कारेकरताओं के अधारत पर बढ़ रही है लेकिन हमारे हाँ बजरंग बली का नाम लेना यह सोभाविक बात है कोई भी पवित्र काम करते हैं तो हम गायत्री मंतर पढ़ते हैं हम भजरंग बली का नाम लेते हैं हम उनको लेकर के आगे चलते हैं तो इसका अगर हम उप्योग कर रहे हैं तो दिक्कत क्या हो रही है फिर इसको मैं दूसरे तरीके से लो तो क्या भजर हमारी होती है और आपके बद्नियती को एक्सपोज करना ये हमारा हमारी जिम्मवारी होती है तो इसको हम पूरा करते हैं यॉर इल इंटेंशन हैस्टू बी एक्सपोज पर असद अबेसी ने बोला कि अगर करनाटक के अंदर परदानमंतरी कह रे हैं कि जए बजरंगबली का नाराılar लगा कर आप वोट डालना तो मैं बोलूंगा अल्लह हू अक्बर का नारा लगा कि वोट डालना तो डिविजिन तो हो गया पॉलराराइस्ट हो गया चुवको हम ने कहां आपकी बद्नियती को पकड़ रहे हैं और बद्नियती को लोगों के सामने ले जाना है हमारी जिम्मदारी जिस तरह से बीजेपी के कारिकरमों में हम देख रहे हैं मैं भी बजरंगी करके पोस्टर लगे हुए हैं और चाए आपके रोडशो हो चो ग्रे मंतरी अमिश्शा के हो चो परदान मंतरी के रोडशो हो उन सब रोडशो के अंदर हम जैबजरंगली के नारे लगते हुए देख रहे हैं कि आपको लगता है कि बीजेपी ने भी इस विशे को पकड़ लिया है और इसको एंड तक खीचना चाहती है ऐसा पकड़ने का सवाल नहीं है आपने आप गलत हो आपको सपोर्ट नहीं मिलना चाहिए सपोर्ट उन लोगों को मिलना चाहिए जो समाज को एक दृष्टी से देखते हैं सोनिया गांधी ने करनाटक की सौवरेनिटी को लेकर सम प्रभुता को लेकर एक अपना विचार रखा और उसका ट्वीट कॉंग्रेस पा हुम भी हरान हैं लेकिन हम एक बात पहरे से बोलते हैं कि कोंग्रेस पार्टी बहुखला गई है कोंग्रेस पार्टी का मांसिक दिवालियापन हो चुका है इनको समझ में नहीं आ रहा है क्या बोलना क्या नहीं बोलना वोट के खातिर इतने लालच में पड़े हुए हैं कि कुछ भी कहने को तयार हैं वोट मिलना चाहिए अब इन्होंने संप्रबोता की बात कि यह मेंटल बैंकरपसी का ही कॉंग्रेस पारिटी का नतीज़ा है कि इस तरह की की बात चित गए यहां एक तरीके से उन हजारों लाखों करनाटक के सुतंतलता सेनानियों का जिन्हों ने अपना सर्वस लुटाया इस देश को आज़ाद कराने के लिए उनके प्रतिय अपमान है उनकी बेज़ती है कॉंग्रेस खुलकर करनाटक को भारत से अलग करने की बात कर रही है और पुर्धान मंतिरी ने तो टुकड़े तुकड़े गैंग का भी जिक्र किया क्या आपको लगता है यह जो सोच जो पहले हम जे न्यू के एक दाइरे में देखते थे एक विचारधारा में देखते थे वह अगर कॉंग्रेस पार्टी की सरवोच ने ता अगर उस विचार के साथ खड़े हो रहे हैं तो आपको नहीं लगता भारत की डिमोक्रेसी के लि तुकडे तुकडे गैन ने कहा था अफजल हम शर्मिंदा हैं तेरे कातिन गिंदा हैं अफजल कौन था पार्लिमेंट के अटैक का चीफ आर्किटेक्ट और इसको सजा किसने दी थी सुप्रीम कोट के जैंज ने और उसको अफैल्ड किसने रखा था भारत के राश्टरपती उस समय के प्रनमुकर जी जी ने किया था यानि शर्मिंदा हो सुप्रीम कोट का जैज शर्मिंदा हो भारत का राश्टरपती और तुम उन टुकडे टुकडे गैन के साथ खड़े हो जाते हो और उनके लोगों को अपनी पार्टी में शामिल भी करते हो और फिर भारत जान मंती नरेंद मोगी हो रोड शो पर बड़ा फोक्स था क्या ये एक बड़ी स्टाटेज्ञ का हिस्सा है देखे, जनता से ज्यादा से ज्यादा जूदने की हमारी इक्षा होती है. कम समय में जुनने की आवशक्ता होती है रोड शो में दोनों काम होता है कॉन्टैक्ट भी होता है अपनी बात कहने का मौका भी मिलता है और लोगों को नजीक लाने का भी मौका मिलता है तो इसको इस तरिश्टी से ये रोड्शो भी होता है पब्लिक मीटिंग्स भी होती है और हॉल मीटिंग्स भी होती है जीत रही है तो क्या आपको लगता है बीजे पी ने आज तक अबी 110 का आकड़ा पार नहीं किया है करनातक के चुनाव के अंदर जब एक लहर भी हमने बीजे पी की देखिए ऐसा है भारती जिन्ता पार्टी उस समय की भारती जिन्ता पार्टी और आज की भारती जिन्ता पार्टी में जमीन असमान का अंतर है पार्टी के बेस में भी और पार्ट नहीं चुनाओ लड़ते हैं मेरा सीधा सवाल है क्या हिंदुत्र की पिछ पे बीजेपी खेल रही है इसलिए उसे उमीद है कि इस बार सारे आकड़ों को पार कर देगी बीजेपी ऐसा है भारती जनता पार्टी राश्ट्रियता के पिछ पर खेलती है यू सी सी यूनिफॉर अगर यू सी सी राश्ट्रे विश्य है तो सेंट्रल गवर्मेंट को वो करना चाहिए राजे सरकारे सिर्फ कर रही है और वो भी चुनाओ से ठीक पहले कर रही है जब मैनिफेस्टो आता है तब ही करते हैं हमीश भाई पर चार साल आपी की सरकार थी है हम इसको करने वाले हैं जब हम करने वाले होते हैं तो हम बता देते हैं कि बीजेपी को यह लग रहा है कि इस बार चाहे लिंगायत हो चाहे वोका लिंगा हो चाहे कॉंग्रेस कितनी भी जातियों को करें लेकिन इस बार हम हिंदुत का प्लैंक अगर चलेंगे तो खेल बदल जाएगा पूरी पिर मैं कहता हूँ, अमीज जी, ये शब्दावली जो है ना, इस शब्दावली को भारतिय जनता पार्टी प्रपोस नहीं करती है, भारतिय जनता पार्टी के शब्दावली है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका फ्यास, लिंगायद भी, सबको साथ, वोक जब हमने रीडू किया, जब हम सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास कहते हैं, लिंगायत को जब हमने उनका बढ़ाया, जब हमने गोका लिंगा का बढ़ाया, जब हमने स्टी का बढ़ाया, जब हमने इंटर्नल रिजर्वेशन को रैशनलाइज किया, जब सारी में आया कि 4% तो गलत तरीके से हुआ है असर Tuning में दानिक हैं इनको और दिया और पस्मन्धा भाइं को मिलता है इनको खाए हैं और भाइंड में तो जो ही di oportunity तो पस्मन्धा भाइं के दारा है कर भी रिमान खान कांग्रेस पाटी वर्षट में तो beiden यह नहीं है कि यह समाज को विभाजित करने के लिए गैर समवाधनेक बातों को कहने के लिए कोई कॉछता नहीं है कि समविदान पढ़ते हो तुम तुम्हारे ही पूरवज समविदान समिती में बैठ करके घंटो डेलिबरेट करके आर्टिकल 44 ऑफ दी इंडियन कंस्टिटूशन पार्ट फोर है बड़े पश शब्दों में कहता है डिरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट पॉलिशी तो रहमान साब अपने बुजरगों से पूछ लो अपने पूरवज़ों से पूछ लो एक बात उनों ने और बोल का नारा जैसे जैसे पूरे करनाटक में लग रहा है एक दर का महल बन जाएगा एक दो महीनों के अंदर अगर ऐसी नक्ता रहेगा तो और आप जो कुछ और आप जो जिस तरीके की भाशा का प्योग करते रहे वो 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 डुराने के लिए नहीं था क्या जिस तरीके के एं हैं तो देश कमजोर होता है और जब तुम एंटी नैशनल फोर्स के साथ खड़े होता है तो देश मजबूत होता है वारवा कांग्रेस का डेफिनेशन और कांग्रेस के निताओं का डेफिनेशन भगवानी बचाये इन से करनाता के चुनाव में SDPI कितना बड़ा फैक्टर है क्योंकि 13% मुस्लिम अबादी है और उनके लगबग लगबग पहले 100 कैंडिडेट खड़े थे अब 16 कैंडिडेट खड़े हैं वो कुछ कैंडिडेट कांग्रेस के समर्थन में उनने बठाये हैं जो उनकी जनरल सेकेर नहीं हो हम सचाई के साथ खड़े हैं यह बात बड़ी स्पश्ट है मैंने आपको पूरे इंटर्व्यू में एक्स्पोज किया कि उनकी नियत में खोट है उनकी नियत साफ नहीं है हमारी नियत समाच को मजबूती के साथ बिना कॉंप्रमाइस की आगे बढ़ने है इस मेरे दिल में आता है जो पूछने के लिए इस और अपा बीजेपी के बड़े नेता हैं आप लगतार प्रचार कर रहे हैं उन्होंने एक बयान दिया कि हमें मुस्लमानों का वोट नहीं चाहिए कुछ लोग होते हैं जो थोड़ा सा लाइन से बाहर जाते हैं उनको संभाल कर रखना यह हमारी जिम्मारी है बारतिये जन्ता पार्टी सब का साथ सब का विकास सब का विश्वास सब का प्रयाद इस बात को लेकि एक सवाल बीजेपी और मैं बार सवाल मैं आप से दूसरी बार पूछ रहा हूं कि बीजेपी और मुसल्मानों का रिष्टा क्या है जो एक सिटिजन का पार्टी के रिष्टी से देश को मजबूती करने का होता है वही रिष्टा है तो क्यों आपको इतना एंटी मुस्लिम करार देने की यह लोगों का प्रयास होता है हमारा कहना यह पार्टी का कोर इशू क्या है सब को साथ ले करके चलना इस चुनाव में हमने भाशा की मर्यादा को बहुत नीचे जाते हुए देखा है प्रधान मंतरी को नला एक बेटा कहा जहरीला सांप किया कहा गया और प्रियंका वाडरा प्रियंका गांधी वाडरा ने बोला कि प् इतने प्रधान मंतरी की सक्षियत से गवखला गये हैं घबरा गये हैं आपको कुछ सूज नहीं रहा है कि आपका भाशा स्तरवहीन हो रहा है बहुत नीचे उतर रहा है तरह तरह कि आप बाते करते हैं पार्टी के नेताओं का क्या इसमें होना चाहिए देशुट क्रिटि करने से होता क्या है दूसरे दिन बेटा बोल बैठा तो यह क्या बताता है प्रधान मंतरी ने तो अपनी गालिया कि नाइंटी वन और फॉस्ट यह गांधी परिवार ने इस पर क्या रियाक्त किया प्रियांका गांधी ने का राहुल जी से मोधी जी को सीखना चाहिए उस बोला है कि डीके शिफ कुमारों सिद्धर हमया की में बाचीत एक देख रहा था उन्होंने बोला कि देखिए हम पहली कैबिनिट में आएंगे तो यह सब सब हम काम करेंगे राहुल गांधी ने बोला कि इनकी गैरेंटी मैं ले रहा हूं लेकिन हिमनता विश्वा सर्मा कह है कि राइस्तान में भी इनो ने कहा था चटिसगर में भी तो आपको लगता नहीं है कि बदब उनकी घरेंटी की इसका जवाब तो दिया नहीं देखे क्या होता है जी चावल के एक दाने से चावल की किसम को पहचाना जाता है जी मैंने तो एक दाना पूछा आप आप अभी तक कंडेम करने के लिए तैया आप नहीं हो रहे हैं तो देश को कहा विश्वास होगा रंदीप सुर्जेवाल करनाटक से बाहर निकलते हैं आज कल एक मुख्यमंति का बंगला बहुत चर्चा में है और वहां पर परदे 8 लाक रुपे के लगे हैं 45 करोड रुपे खर्च हुए है तो द पॉइंट मतलब मैंने कॉंग्रेस के सीम भुपेश भगिल का घर देखा है ममता बेनर जी का घर देखा है योगी जी का घर आपका भी देखा है प्रधान मंत्री मोदी जी का भी देखा है राश्पती पपन भी देखा है ऐसा घर हमने देखा जहां पर इस तरह की विवस्ता हो इस विश्य पर आप क्या कहना चाहते हैं क्योंकि राजनीती जो है वो लोक लाट से चलती है लेकिन एक व्यक्ति जो कहता था मुझे बड़ा घर नहीं चाहिए बड़ा बड़ा वाली पार्टी का उदय होना ही प्रजा तंतर के लिए किता खत्रनाग था यह चोटा विश्य नहीं बहुत सीरियस विश्य है लेकिन क्या इस गंभीरता को आपका चैनल आगे ले जाएगा मैं प्रश्ण करना चाहता हूं जिन लोगों ने रामलीला मैदान में बैठ करके जन लोकपाल की बात की सुचिता की बात की जी और सुचिता के लिए उन्होंने अपने आपको समर्पित करने की बात की इन वे उन्होंने पुलिटिकल पार्टी एग्जिस्टिंग पुलिटिकल पार्टी को के क्रेडिबिल्टी को चालेंज करने की कोशिश की और दुनिया के सब लोग हरे इक तरीके से उसमें जुड़े जब उनका कारणामा देखा तो कारणामा तो सपस्ट है कि जो कहा उसके विरुद गए मैं राजनीती में नहीं आऊंगा आगए मैं पार्टी नहीं बनाऊंगा पार्टी बनाई मैं गारी नहीं लूँगा सिंखला जोड ली मैं सिक्यूरिटी नहीं लूँगा पूरा ताम जाम खड़ा कर लिया मैं साधारन बस में चलूँगा मैं इंतजार कर रहा हूँ दिन देखने का हम बंगनों में नहीं जाएंगे ये जो और मैं फिर कहता हूँ अगर डिमॉक्रिस्टी को मैच्यूर होना हूँ तो हमेशा याद रखना कि जो लोग अपने बूते से बाहर के बात ही करते हैं वह प्रजात अंतर के लिए खतरनाक होते हैं ये वही उसका जीता जाता प्रबाण है 45 करोड करची हुए वो तो ब्लैक और वाइट में आया होगा 100 किये 50 किये क्या मालम किसों लेकिन मैंने पिछली इंटर्व्यू में भी आपको कहा था कि क्रेजरीवाल has lost its credibility और नेता के ये पेपर देखो ये आई बी का पेपर है गुजरात में हम सरकार बना रहे हैं कहां गायब हो गया पेपर इसको संभाल के रख लेना कहां चला गया पेपर उत्राखंड में हम सरकार बना रहे हैं गोवा में हम सरकार बना रहे हैं और ये देखो ये स्थिती आकर के खड़ी हुए है ये सर्वे रिपोर्ट है ये फलाना है ये ढमकाना है इस तरह की बात करने वाले लोग जिसकी क्रेडिमिल्टी नहीं हो आपने आजाद भारत में कोई मुक्किमंत नहीं देखा जो तखता लेकर चलता हो कि मैं कट्टर इमांदार हो ये आपको तखता लेकर के चलने का मतलब ये है कि आपका डिग्रेडेशन आपका हरास उस राम लिला मैदान से लेकर कहां पहुँच गया है इस बात को आपको बैट करके जेल में हैं दूसरा बोलता है कि मेरे पास कुछ निकला इए नहीं आज सब जेल में पहुँच गया है और हर तीसरे दिन चौते जिन नितार बेल मांगने के लिए दौड़े होता है तो बेल क्यों नहीं मिलता है कानून के दारे में क्यों आ गया तो यह टोटल जो इसको कहते हैं और इसको जन्ता के बीच में एक्सपोज करना यह भारती जन्ता पार्टी की जिम्मेवारी है प्रजात अंतर को मजबूत करने के लिए हम करेंगे लेकिन पंतालिस करोड उपए जो बंगले पे उन्होंने खर्च करे वो एक बड़ा विश्य बन गया है अब लेकिन जिस तरह से अरविंद केज़िवाल अपनी पॉलिटिक्स को बीते कुछ वर्शों में चलाया है उन्होंने बोला कि मेरी पार्टी ने बहुत जल्दी ग्रो गोटाला नहीं किया है बस गोटाला पानी गोटाला जल गोटाला हरे गोटाले की हैं शिराब गोटाला माफिया सब कुछ है तब ही तो अंदर है अगर सबूत नहीं होते तो अंदर कैसे है चले आपने हमें बहुत बहुत अपना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत बहु हम आपके साथ अच्छी तरीके से कमफर्टेबल मिजॉरिटी के साथ बार्टी इंटा पार्टी की सरकार बन रही है। बहुत बहुत शक्रिया।